अपराद और अपरादियों के वृत चलाय जा रहा है अभियान के करम में गैंग बनाकर गौवंश का अपराद कारित करने वाले चार अपरादियों के वृत गोला थाने के पुलिस द्वारा गैंगेश्टर एड के तहद कारवाही की गई इस समद में मेडिया करमियों से बात करते हुए अपराद कारित करने के अपरादों पर अंकुष लगाने के अनुकर्म में गैंग लिटर जावेद आलम पुत्र नियाज एहमद वा सह अव्युक्त हिसामुद्दीन मोबीन वा वसीम एहमद के रूद गंगिश्टर एड के तह अपरादियों के ग्रूप जो लगतार अभ्यान चला जा रहा है उसी के करम में थाना गोला पर गैंगिश्टर एक्ट के अंतरगत अभ्योग पंजिकत किया गया है इस अधिनियम में जितने भी अभ्योग्त हैं उन सब की जो अवैद रूप से अरजित संपती है उसको भी चिनित करके जबती करम की कारिवाई की जाएगी और अब इसमें थाना गोला पर अग्रियों भी दिखा रही है इसमें जो तेरा रहन बसेरे हैं उसमें 640 लोगों के रुकने की छमता है इसके लावा एक आस्थाई रहन वसरा संचालित हो रहा है जिसको देखते हुए हमने वहाँ पर व्यापक परबंद किये हैं महा नगर में 800 से अधिक जगों पर अलाओ की वेवस्था की गई है और सभी रहन बसेरों के बाहर भी अलाओ जल रहा है उन्होंने कहा कि रेलवे वा बस इस्टेशन पर जो जातरी आते हैं उनको रातरी कालीन टीम रहन बसेरा रुक कुप जारी है अलगातार जो पारा है उनीचे गिरता जारा है तो ऐसे में हमारे जो रहें लगबक 13 रहें हमारे हैं उनमें 640 से अधिक हमारी बैड शमता है और एक एस्था हमारे रहे है उन सब में प्यापक प्रबंद हमने शर्ड़ी को रुकताम के लिए किये हैं अलाओ की विवस्ता भी 800 से अधिक जगों पर हम कर रहे हैं लगातार जहां जहां से डिमांड आ रही है तो रंत वहां पर अलाब की विवस्ता कराई जा रही है खास तोर पर उन जगों पर जहां पर हमारे फ्लूटिंग पॉपुलेशन बहुत सारे हमारे यात्री गणाते हैं वरिल्वे स्टेशन पर बसे श्टेंड पर वहां पर रात्री कर लिन में दूकने के लिए व्यापक प्रबंध नगन निगम के द्वार्व किये जा रहे हैं अस्ताइ रन वसेरा अधिया है बियाडी मेडिकल कोज में हमारे एस्टेशन के पास बने है बस्सेंड के पास यहां जहां आवशकता होगी वहांपर भी हम करवाई कर रहें जनपत में पांडे हाता के दुकांदारों ने रोड चोड़ करण के विरोध में अपनी दुकानों को बंद किया जिसके संबद में दुकांदा ललित काईल ने बताया कि हम सभी दुकांदार अपनी स्वेक्षा से अपनी दुकानों को बंद किया है इसको शासंग के दौरा व हम लोग सड़क पर आ जाएंगे इसलिए हमारी सरकार से मांग है कि कोई भी फैसला लें तो यह अपारियों के हित में हो इस समझ में गोरख पुनी से बात करते वे पांडे हाता के दुकांदार ललित कैल ने कहा अगर आप काट देंगे विरासत गलियारा अपने नाम रखा है यह सब हमारे विरासत है दुकाने यह जो हैं यह मार्केट पूरा विरासत है आप पूरी विरासत मिटा देंगे तो फिर गलियारे का नाम विरासत गलियारा रखने का मतलब क्या है हम लोग छोटे छोटे दुक पूरी मंडी को चौना कर देंगे तो फिर मतलब क्या निकलेगा मार्केट का आप कह रहे हैं कि हम मार्केट को बचाना चाहरे है हम पूरानी मार्केट को वापस से बसाना चाहरे है अरे भाई उजार देंगे आप 400-500 दुखाने ये जितने व्यपारी आप देख रहे हैं सब अपनी सुच्छा से दुकाने बंद किया है, यहां पर जितना भी लोग, मांग हमारी कुछ नहीं है, मांग हमारी वस इतनी है, कि आप एक संगठित करिए मार्केट को, काटना नहीं है, सब अभी वावक हैं मारे, महराजी हम लोग के पूझे हैं, हम लोग किसी के भी भी वारी करहते हैं, हम लोग बैचेंगे क्या, खाएंगे क्या, अपने घर को क्या खिलाएंगे? हमारा नाम ललित कैयाल है, यह सारे जितने भी आप देख रहे हैं, अब लोग साथ में, फृतर एलिक त्बारा थन्ड में कोहरे को देखते वे, सभी ट्रेनों में fog save device लगा पिछले साल ट्रेनों में एक नई डिवाइस लगाई गई है जिसको Fox Save Device कहते हैं ये GPS डिवाइस की तरह कार्य करता है इसके लगने के बाद ट्रेनों की जो अधिकतम स्पीड हो सकती है वो 75 किलोमेटर परती घंटे है इसकी वज़े से ट्रेन की स्पीड अधिक होने पर भी च संचालित हो रही है इसके लवा रात में नाइट पेट्रोलिंग भी की जा रही है जिससे ट्रेनों का संचालन आसानी से हो सके इस समद में गोरख पुनी से बात करते हुए पुरवत्तर रेलवे के CPRO पंकश कुमार सिंग ने कहा अभी ये पूरा रीजन जो हमारा है यूप के स्पीड रिस्ट्रिक्टेट रहती है पहले ये रिस्ट्रिक्शन अधिक्तम साथ किलोमेटर प्रत घंटे का हुआ करता था लेकिन विगत वर्षों में एक नई डिवाइस लगाई गई जिसे फॉक से डिवाइस कहते हैं ये GPS आधारिक डिवाइस है इसके लगने के अधार है जिससे फाइदा ये हुआ है कि जो टेने हमारी लोगो पाइलट है उसको एडवांस में पता चल जाता है कि अभी सिगनल आने में कितनी दूरी है उसमें आलरीडी सभी सिगनल और लडी उस डिवाइस में फीड किये रहते हैं पर्टिकुलर रूट के जिस पर वो हमारी है वह बहतर है पिछले सालों की तुल्ला में जब देखेंगे जो पहले कोहरे में जिस परकार से टेने डिले होती थी तो उसमें बहुत सुधार आया है और दूसरी चीज संग्रक्षा जो है जो कि बहुत ही इंपॉर्डेंट है उसको लेकर हम लोग नाइट पेट्र है कि और यह सारी चीजें की जाती है लोगों को जागरूप किया जाता है जो हमारे संग्रक्षा से जुड़े करमचारी है उनकी काउंसलिंग की गई है तो सभी जो भी संग्रक्षा और शुरक्षा को लेकर जो मानक है उस पे कार्य कर रही है रेले जिसे यात्रियों को बादर सिंग निक गन्हा कि सानों के लिए होने वाले सम्मान के करिकर्यम की तैरियों को लेकर आयूस सभागार में समद्धित अधिकारियों के साथ बैटक केश D. दौरार अपर हैत परशहसंग कूई बादर सिंग ने कहा कि इसमें उत्कृष्टि कारी करने वाली चीनी मिलों, सहकारी गरना समितियों, माईला समयम सहता समु सहित, युवा किसानों का सम्मान होना है, ये सरकारी की तरफ से एक योजना चल लगी है, जिसमें प्रतमदीतिय वत्रितिय अस्तान पाते हैं, उनको पर श्कृत किया जाता है जिसके अध्यच जिलादिकारी हैं इसमें उत्कृष्ण प्रदशन करने वाले गन्हा किसानों को सम्मानित किया जाएगा पर श्कृत किया जाता है जिलों को सम्मानित किया जाता है पांच चीनी मिले हैं तुष्णी नगर की सेवरही है हाटा है खड़ा है और रांपूला और सक्याओं चीनी मिले तो इनकी जो नंबरीं की गई जिसे इनका गन्ना मुली बुक्तान इनकी चीनी रिकवरी परसेंटेज इनका ट्रॉल परसेंटेज गन्ने की तौल वाइटल ब खड़ा को 70 मार्क्स मिलते हैं 60 normally अपर यूदु कुमर बहादौ सिंग के अटल आवासिय विद्याले को लेकर समध्द अधिकारीयों के साथ आयुक सभागार में बैठ आ कि इस दौरान अपर यूदु कुमर बहादौ सिंग ने का कि अटल आवासिय विद्याले की शासन से मौनिटरिंग की जाती है जिसमें गरी बच्चों को आवासिय शिचात दी जा रही है नए सत्र में बहतर एडमिशन किया जाए इसके लिए पूरे मंडल में व्यापक रूप से परचार परसार किया जाए जिससे इसका लावगरी बच्चों को मिल सके गुरपूर जिले के पिप्राइश थाना के पुलिस्टीन में धोखादड़ी करके रूपे हडपने के आरोपी चिल बिलवा के गुस टोला निवासी किशोर कुमार यादो को गरिफतार किया है उसके खिलाब जाल साजी अमानत में ख्याना थे जाल माल की धंकी और साजिस रचने की धाराओं में केस दर्च करके पुलिस तलाश कर रही थी इस समद्ध में स्पी नार्थ जितेंदर कुमार शिवास्तों ने बताए कि आरोपी ने एक मन्द बुद्धी वेक्ती से राशन उठाने के बहाने ले जाकर उसकी जमीन का बैनामा करा लिया दोखा दड़ि की जानकारी होने पुलित परिवार ने जब आरोपी से रूपए मागे तो उसने जान माल की ध्रच करके आरोपी की तलाश की जा रही थी जिसे गरिफतार कर नैयाले के समचशे पेश किया गया जहां से उसे जेल भेज दिया गया इस सम्मध में गोरपुनी समधाता से बात करते हुए स्पी नार्च जितिन को माशिर वास्तों ने कहा गोरपुर के नवागत एड़ी जी जोन के इस परताब ने कारभान करण करने के पशाद पर इस वारता कर मीडिया कर्मी उसे रूबरू होते वे का कि चिनीत माफियाओं पर शिकंजा कसा जाएगा महिलाओं की स्रच्छा सर्वोच परात्मिकता रहेगी उन्होंने कहा कि फर्यादियों की शिकायतों का गोरपुर निस्तारन कराया जाएगा साथ ही आप राधियों पर नकेल कसने को लेकर विरहत अभियाँ चलाया जाएगा एड़ी जी जोन के इस परताब ने बताया कि सिमावरती इलाकों की निगरानी तेस की जाएगी एड़ी जी जोन लेबल पर जन सुनवाई पर विशेश ध्यान देने का निर्देश दिया गया है प्रेस वारता के दोरान आईजी रेंज जे रविंदर गोर्ड, स्स्पी डाक्टर गोरो गोरुवर, स्पी सिटी क्रिशन कुमार बिश्नुई, सहित अनियादिकारी और कर्मचारी गड़ मौजूद रहे इस समद में गोरखपुर्णी समदाता से बात करते हुए नावागत ADG जोन के इस परताब ने कहा गोरखपुर पुलिस जोन का प्रादमिक ताओं में माफियाओं के खिलाफ कारवाई, महिलाओं का सम्मान सुरक्षा, अपराद को रोकना, अपराद का अनुवेशन और अपराद का नियंत्रन ये हमारे प्रादमिक ताओं में शामिल है जन सुनवाई पर भी गोरखपुर के पूरे जोन के अधिकारी ध्यान देंगे और इस पर भी ध्यान देंगे के कोई निर्दोष व्यक्ति को छेडा न जाए, परम्तु दोशी व्यक्ति को छोडा न जाए जन सुनवाई के तहद यह सुनिश्चित करें के गुणवत्ता पूरवक उनकी समस्या का निर्दा करन हो जो भी व्यक्ति थाने पर आता है उनको सम्मान पूरवक, साहनुबूती पूरवक, सम्वेधन शीलता से उसकी समस्या सुनी जाए और तत्यों के आधार पर, साक्षों के आधार पर सही उसका निरा करन हो परशाचार के खिलाब जीरो टालरंस की पालिसी है, किसी भी प्रकार का इस तरह का कृत्य अक्षम में होगा अंत में हम यही कहना चारे हैं कि अपराध और अपराध से जुड़े हुए सभी तत्यों के खिलाफ पुलिस की सक्त कारवाई अमल में लाई जाए भनिवादा अपरेशन त्रिनेत्र एक बहुत महतपूर्ण अभ्यान है और इस अभ्यान के तहद प्रति दिन कैमराओं की संख्या बढ़ती जा रही है जैसे के एक ही दिन में कल पांसो से जादा कैमरा लगाए गए हैं और निश्चित रूप से यह अभ्यान अपराध नियंत्रण में बहुत लाबकारी साबित हो रहा है भारत और नेपाल सीमा एक महतपून हमारा कारक्षित्र का एक बिंदू है और इस सीमा पर सतत्रकता असामाजिक तत्व चरार्थी तत्व अतिक्रमन इन सब के खिलाब कारवाई करने के लिए वहाँ विभिन आउटपोस्ट बनाए गये हैं और इस पर खास द्यान हमारे जो बॉडर के जिले हैं उनके पुलिस द्वारा खास द्यान देकर प्रभावी कारवाई इस समवन में अमन में लाई दा वरीश पुलिस अदिचक टटर गौरो गरोवर के निरेशन में पुलिस अदिचक उत्तरी जीतेंद्र कुमार शिर्वास्तो दवरा थाना गुलहरिया पुलिस टीब के साथ कानून एवं सुरक्षा वेवस्ता के दृष्ट भीड़ा वाले अस्थानों एवं मुक्ष बाज मुक्ष बाज।